हलो प्रेंट्स, वेल्कम बेक तो माई चैनल, आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करी हूँ एक मेकप रिमूवर का रिव्यू और ये है स्टेक वर्की का, इसका प्राइज है 180 रुपीज जिसमें आपको 100 ml की प्रोड़क्ट कॉंटिटी मिलती है, इसकी सेल फ्लाइज 24 मन्थ है तो आप इसे easily use कर सकते हैं, ये कुछ इस तरह की outer cardboard packaging में आता है जिसपे products related सभी details मेंचन किये गए हैं, ये makeup remover और skin type के लिए suitable है तो आपकी skin कोई सी भी हो, आप इसे easily use कर सकते हैं, अगर इसकी inner packaging देखें तो ये है इसकी inner packaging जिसपे products related details मेंचन किये गए हैं, तो अगर आप outer packaging को थो कर देते हैं, तो inner packaging पे भी सारी details मेंचन की गई हैं, ये एक plastic bottle है तो traveling के लिए भी safe है क्योंकि break होने के chances नहीं हैं, अगर इस makeup remover की मैं बात करूँ, तो ये makeup remover बहुत अच्छा है, फिला मैंने इसे use किया है, तो मैं बता सकती हूँ, कि हाँ ये makeup remover apply किया हुआ है, तब भी आप इससे अपने makeup को easily remove कर सकती है, ये आपके makeup को बहुत अच्छे से remove कर देगा, क्योंकि इसमें gilsdrine की जो मात्रा है, वो बहुत ज्यादा है, यहाँ पर एक बात मैं आपके साथ और कहना चाहूँगी, कि अगर आपको gilsdrine से कोई problem है, कोई allergy है, तो आप इस makeup remover को बिल्कुल भी use मत करिएगा, क्योंकि इसमें gilsdrine जो है, वो काफी जानदा quantity में है, जो कि अगर आप में से किसी ने use किया होगा, तो आपको पता होगा, इस makeup remover की सबसे अच्छी बात यह है, कि आप इससे अपने face makeup, lip makeup और eye makeup तीनों को बहुत अच्छे स कर सकते हैं, यह आपके makeup को बहुत अच्छे से breakdown कर देगा, और उन्हें remove कर देगा, अगर अगर overall की बात करें, तो product बहुत अच्छा है, फिलाल इसका सिर्फ एक ही minus point है, कि इसकी जो lid है, वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं है, बहुत cheap है, साथी साथ यह थोड़ी सी flimsy भी जाहिए, जो आपके makeup को बहुत अच्छे से remove कर दे, तो आज के इस वीडियो को लिए बस इतना ही, hope मेरा यह review आपके लिए helpful रहा हो, वीडियो अच्छा लगा हो, तो वीडियो को like जरूर करें, और चैनल को भी subscribe कर लें, जैसे आप मेरे सभी videos देख सकें